ये जो सामान्य सरकारी पत्र है वो क्या है, बहुत ही आवश्यक है, अनिवार्य है, तो ये बहुत ही प्रचलित है। उसका पता यहाँ पर अंत में लिखा जाता है। इस तरह से ज्ञापन का प्रारूप, तो उस संबंध में कुछ टिप्पणी लिखते हुए वहां पर भेजी जाती है। सरकारी पत्र का जो ये प्रकार है बहुत ही क्या है, प्रचलित। प्रणाम, मैं रेहाना एस, अति उत्तम Vidhyaashram की HINDI प्रवक्ता। मेरे फर्स्ट Semester के B.CA के जितने भी विद्यार्थी हैं, फिर से मेरी कक्षा में स्वागत है। मेरे प्रिय विद्यार्थियों, जो इस Semester आपको यूनिट फोर के अंतर्गत जो कार्यालय HINDI है, इसी के अंतर्गत जो पत्रों के प्रकार हैं, इसके बारे में आज हम जानेंगे। पिछली कक्षा में हमने पत्रों के प्रकारों के अंतर्गत प्रमुख रूप से दो ही प्रकार हैं, औपचारिक पत्र और अनौपचारिक पत्र। इसके बारे में मैंने आपको जानकारी दी थी। आज हम क्या है, यहाँ पर जो है अभी औपचारिक पत्र का जो प्रारूप है, किसे लिखा जाता, ये सारी बातों के बारे में आज मैं आपको जानकारी दूंगी। औपचारिक पत्र यानी जो वाणिज्य अथवा व्यवसायिक पत्र, यानी जो बिजनेस के द्वारा जो कि पत्र लिखा जाता है, जिसे वाणिज्य या व्यवसायिक पत्र कहा जाता है, इसके अंतर्गत ये पत्र लिखे जाते हैं। और क्या है, शासकीय अथवा सरकारी पत्र, जो कि शासकीय और सरकारी पत्र जो है इसके अंतर्गत आता है। औपचारिक पत्र के अंतर्गत जो भी एप्लीकेशन हो, नौकरी संबंधी पत्र हो, आवेदन पत्र, और जो है क्या है व्यवसायिक यानी वाणिज्य में जो लिखे जाते हैं पत्र या सरकारी जो पत्र लिखे जाते हैं, ये सब क्या है, औपचारिक पत्र। वाणिज्य अथवा व्यवसायिक पत्र ये जो है, जो व्यक्तिगत पत्र है, जो सामाजिक पत्र है, इससे भिन्न क्या है ये पत्र है। जो व्यवसायिक पत्र है, जो सामाजिक पत्र है, वो अपने रिश्तेदार, व्यवसाय यानी व्यक्तिगत पत्र को ही सामाजिक पत्र कहते हैं, जो रिश्तेदारों को, अपने सगे संबंधियों को, मित्रों को लिखा जाता है। लेकिन यहाँ पर जो है ये जो औपचारिक पत्र है वो जो है एक व्यापारी जो कि व्यवसाय या वाणिज्य के द्वारा जो पत्र लिखा जाता है, वो ये एक व्यापारी को माल खरीदने या भेजने के बारे में, जो माल खरीदा जाता है, जो बेचा जाता है, इसके बारे में पत्र लिखा जाता है। और क्या है, माल को एक स्थान से दूसरे स्थान को भेजने के बारे में या अपने माल की बिक्री बढ़ाने, नए ग्राहक पाने के बारे में पत्र लिखने पड़ते हैं। इनके अलावा सरकारी और गैर सरकारी कार्यालय तथा बैंक बीमा से अपने संबंध का निर्वाह करने व्यापारी को पत्र लिखने पड़ते हैं।
एजेंटों की नियुक्ति, ऋण की वसूली, विज्ञापनों आदि अनेक कार्यों के लिए भी व्यापारी को पत्रों की सहायता लेनी पड़ती है। आज व्यापार वाणिज्य के क्षेत्र में पत्र लिखना अनिवार्य बन गया है। जो वाणिज्य पत्र है, ये जो माल को खरीदना, बेचना या क्या है माल में अगर कोई माल मंगवाया है तो अगर उसमें कुछ क्या है कुछ डैमेज आ गया तब शिकायती पत्र लिखना, बैंक संबंधी पत्र और क्या है बीमा संबंधी पत्र लिखना और माल की बिक्री और एजेंटों की नियुक्ति, विज्ञापनों यानी एडवर्टाइज देने और जो है यहाँ पर एडवर्टाइजमेंट अपने माल के जो एडवर्टाइजमेंट देने के लिए भी, विज्ञापन देने के लिए भी और एजेंटों को नियुक्त करने के लिए भी और जो है बैंक में अपने संबंधों को स्थापित करने के लिए भी, बीमा के संबंध भी जो है अनेक पत्र अनेक प्रकार से जो है वाणिज्य में पत्र लिखे जाते हैं। आज क्या है वाणिज्य जो भी व्यवसाय के संबंध है इसको घनिष्ठ रखने के लिए क्या है पत्र अनिवार्य बन गए हैं। पत्र लिखना बहुत ही आवश्यक है, बहुत ही अनिवार्य है। जो वाणिज्य पत्र है इस तरह से क्या है अनेक प्रकार से लिखे जाते हैं। जो वाणिज्य पत्र है उसके प्रकार देखिए यहाँ पर पूछताछ संबंधी पत्र यानी जो माल के बारे में पूछताछ करते हुए जो पत्र लिखा जाता है वही पूछताछ संबंधी पत्र है। फिर माल मंगवाने संबंधी पत्र और जो भी माल जो है मंगवाने के लिए जो आदेश दिया जाता है उसके संबंधित जो पत्र लिखा जाता है वो है माल मंगवाने संबंधी पत्र। फिर क्या है एजेंसी संबंधी पत्र, एजेंसी के संबंधित जो भी पत्र लिखे जाते हैं वो एजेंसी संबंधी पत्र है। फिर जो है शिकायती पत्र, जो भी माल अगर डैमेज आ जाए, अगर कुछ भी वहां पर नुकसान हो जाए या माल जो है जितना मंगवाया था उतना नहीं आया, कम आ गया, उस वक्त जो शिकायती पत्र लिखा जाता है। फिर जो है परिपत्र, सर्क्यूलर, परिपत्र यानी सर्क्यूलर यानी एक जो कि आप कोई भी एक दुकान एक जगह से तत्कालिक यानी तत्काल किसी और क्या है शिफ्ट किया है, किसी जगह शिफ्ट किया है, तब एक सर्क्यूलर लिखा जाता है। तो ये है सर्क्यूलर यानी परिपत्र। फिर बैंक संबंधी पत्र, बैंक से संबंधित स्थापित करने के लिए और अपने अकाउंट को वहां पर खुलवाने के लिए जो भी संबंधी पत्र लिखा जाता है वो है बैंक संबंधी पत्र। फिर क्या है बीमा संबंधी पत्र, यहाँ पर बीमा बनवाने के लिए भी कुछ पत्र लिखे जाते हैं, उस संबंधी जो पत्र है बीमा संबंधी पत्र है। अगर अचानक कंपनी में आग लग गई या कुछ हो गया उदाहरण के तौर पर, उस वक्त अपनी बीमा को पाने के लिए भी क्या है जो पत्र लिखे जाते हैं वही है बीमा संबंधी पत्र। फिर है नौकरी संबंधी पत्र, अगर कोई एक विज्ञापन में क्या है देख लिया कि कहीं पर नौकरी है, उस वक्त जो है अगर आप उसके काबिल हैं तो उस, उसके लिए जो आप नौकरी के लिए जो पत्र लिखा जाता है वही नौकरी संबंधी पत्र है। फिर विविध पत्र, फिर जो है कंपनी रिपोर्ट, ये सब जो है क्या है वाणिज्य अथवा व्यवसायिक के जो है व्यवसायिक पत्रों के प्रकार है, जो कि बहुत तरीकों से ये पत्र बहुत कारणों से लिखे जाते हैं। शासकीय अथवा सरकारी पत्र क्या है, सरकारी दफ्तरों में भी बहुत सारे पत्र लिखे जाते हैं, वही शासकीय या सरकारी पत्र है। केंद्र सरकार अथवा राज्य सरकार के विभिन्न कार्यालयों में अनेक स्तरों पर पत्रचार होता है। यह सरकारी पत्रचार के नाम से भी जाना जाता है। जो राज्य सरकार और जो केंद्र सरकार है, यहाँ पर विभिन्न कार्यालयों में क्या है अनेक स्तरों पर पत्र लिखे जाते हैं, अनेक स्तरों पर क्या है पत्र लिखे जाते हैं, इसको पत्रचार भी कहा जाता है। तो शासक के विविध विभाग एक दूसरे के संपर्क में रहने के लिए सरकारी PATHRA VYAVAHAR आवश्यक। जो यहाँ पर देखिए शासन के लिए, जो शासन के लिए विविध विभागों में ये एक दूसरे से संपर्क, जो सरकारी दफ्तर होते हैं ये एक दूसरे से संपर्क स्थापित करने पड़ते हैं। उस वक्त क्या है पत्र लिखना बहुत ही आवश्यक हो जाता है। फिर इसके अलावा सरकार को प्रतिष्ठित संस्थाओं और व्यवसायिक प्रतिष्ठान और जनता से संपर्क बनाए रखना पड़ता है, इसके लिए भी PATHRA VYAVAHAR आवश्यक है। और जन सरकार की ओर से क्या है जो जनता है उससे संपर्क बनाए रखना पड़ता है, उसके संबंधित भी बहुत सारे पत्र और सर्कुलर भी यहाँ पर लिखने पड़ते हैं। तो ये भी क्या है शासकीय या सरकारी पत्र के अंतर्गत ही आता है। ऐसे विभिन्न कार्यों के लिए सरकार को भिन्न भिन्न प्रकार के पत्रों का आश्रय लेना पड़ता है। तो ऐसे सारे कार्यों के लिए सरकार को बहुत सारे यानी भिन्न भिन्न प्रकार के पत्रों का जो है पत्र लिखने पड़ते हैं। पत्र का पूर्व रूप आलेखन यानी मसौदा तैयार करना होता है, मसौदे को तैयार करना होता है, ड्राफ्टिंग को तैयार करना होता है, और जिसे तत्संबंधी अधिकारी से अनुमोदित कराकर पत्र के रूप में अनेक प्रापकों के पास भेजा जाता है।
सरकारी पत्रों को मुख्य रूप से निम्नलिखित वर्गों में रखा जाता है। तो इस तरह से जो क्या है, पत्र का पूर्व रूप जो आलेखन कहा जाता है, यानी मसौदा यानी ड्राफ्टिंग लिखा जाता है, ये भी क्या है, शासकीय पत्र के अंतर्गत ही आता है। तो यहाँ पर जो है अधिकारी जो है अनुमोदन कराकर पत्र के रूप में अनेक प्रापकों के पास भेजे जाते हैं। तो यहाँ पर जो मसौदा तैयार किया जाता है उसे पहले भेजा जाता है। इसके बाद जो है सरकारी पत्रों को क्या है यहाँ पर इसके बाद जो है पत्र लिखकर अधिकारियों में यानी एक दूसरे से संबंध स्थापित रखने के लिए, यानी अधिकारी जो होते हैं, सरकारी दफ्तर जो होते हैं, ये एक दूसरे दफ्तरों में एक दूसरे से कुछ संपर्क स्थापित करने के लिए जो अनेक पत्र लिखे जाते हैं। तो उनमें से निम्नलिखित जो सरकारी पत्र है क्या है, निम्नलिखित प्रकार के सरकारी पत्र लिखे जाते हैं। जैसे कि यहाँ पर देखिए, सामान्य सरकारी पत्र यानी ऑर्डिनरी ऑफिशियल लेटर, फिर क्या है परिपत्र सर्क्यूलर, फिर क्या है कार्यालय ज्ञापन ऑफिस मेमोरेंडम, फिर ज्ञापन मेमोरेंडम, फिर क्या है कार्यालय आदेश यानी ऑफिस ऑर्डर, फिर शासकीय पत्र या औपचारिक ज्ञापन तो अनऑफिशियल लेटर, ये सब जो है वो सरकारी पत्रों के अंतर्गत आता है, शासकीय या सरकारी पत्रों के प्रकारों के अंतर्गत आता है। फिर अनुस्मारक, फिर यहाँ पर रिमाइंडर, अनुस्मारक यानी रिमाइंडर, फिर क्या है अर्ध सरकारी पत्र डमी ऑफिशियल लेटर, फिर जो है यहाँ पुष्टांकन यानी एंडोर्समेंट, फिर क्या है आदि सूचना नोटिफिकेशन और संकल्प यानी यहाँ पर रेजुलेशन, फिर प्रेस विज्ञप्ति यानी प्रेस नोट। ये सारा जो है वो सरकारी जो शासकीय यानी सरकारी पत्रों के प्रकारों के अंतर्गत आता है। फिर आगे देखिए तुरंत पत्र, ये भी सरकारी पत्र के अंतर्गत ही आता है, उसी का ही प्रकार है तुरंत यानी एक्सप्रेस लेटर, फिर तार टेलीग्राम, फिर कूट पत्र यानी कोर्ट लेटर, फिर सूचनाएं, विज्ञापन, निविदा और नीलाम जो कि notice, advertisement, tender and auction, ये सब जो है इसके संबंधित भी जो है पत्र लिखे जाते हैं। जो भी माल है उसका एक्शन करने के लिए यानी और जो है जो भी एडवर्टाइजमेंट है उसके लिए कुछ भी नोटिस भेजी जाती है, ये सारे जो है क्या है सरकारी या सरकारी या शासकीय पत्र के प्रकारों के अंतर्गत आता है।
अब देखिए यहाँ पर सामान्य सरकारी पत्र, जो कि ऑर्डिनरी ऑफिशियल लेटर जो है वो किस लिए लिखा जाता है, यहाँ पर देखिए ये जो है सरकारी पत्र का यह रूप सर्वाधिक प्रचलित है। जो सरकारी पत्र का जो ये रूप है बहुत ही प्रचलित, बहुत ही प्रचलित है। तो सरकारी कार्य संपादन के लिए विदेशी सरकारों, केंद्रीय सरकार और राज्य सरकारों, सरकार के अधीनस्थ तथा संलग्न कार्यालयों और अन्य कार्यालयों तथा व्यक्तियों के बीच जो PATHRA VYAVAHAR होता है वह सामान्य सरकारी PATHRA VYAVAHAR कहलाता है। जो भी केंद्र सरकार, राज्य सरकार जो है उसके अधीनस्थ, उसके अधीन और संलग्न करना कार्यालयों और अन्य कार्यालयों का तथा व्यक्तियों के बीच जो है जो PATHRA VYAVAHAR होता है वही क्या है, सामान्य सरकारी पत्र है। यहाँ पर ये एक दूसरे से संपर्क स्थापित करने के लिए जो है ये जो सामान्य सरकारी पत्र है वो क्या है, बहुत ही आवश्यक है, अनिवार्य है। तो ये बहुत ही प्रचलित है। परिपत्र का यहाँ पर प्रारूप जो है वो इस प्रकार है। पहले तो क्या है, पत्र संख्या, ये बहुत ही अनिवार्य है। और उदाहरण के तौर पर यहाँ पर गृह मंत्रालय, यहाँ से ये जो परिपत्र है लिखा जा रहा है, तो उसका यहाँ पर प्रेषक में यानी जो पत्र लिख रहा है उसका पता यहाँ पर लिखना है, कौन लिख रहा है उसका पता। फिर जिसे पत्र लिखा जा रहा है उसका यहाँ पर यानी उसका पता लिखना अनिवार्य है। फिर जो है यहाँ पर जो विषय है यानी जो जिस सब्जेक्ट पर ये सर्कुलर लिखा गया है उसे यहाँ पर लिखना अनिवार्य है। फिर जो है बॉडी ऑफ द लेटर, जो सर्कुलर किस पर लिख रहे हैं, क्या है, वो यहाँ पर आप संक्षिप्त में लिखेंगे, यानी यहाँ पर वो संक्षिप्त में लिखा जाता है सरल ही भाषा में। सर्कुलर जो है एक ही विषय पर जो है लिखा जाता है पहले तो, तो जो विषय पर यहाँ पर लिखा जा रहा है उस विषय को यहाँ पर क्या है बॉडी ऑफ द लेटर में डिटेल से लिखना चाहिए। फिर क्या है, जो पत्र लिख रहा है, जो पत्र लिखा है उसका यहाँ पर हस्ताक्षर जो है बहुत ही अनिवार्य है। इस तरह से परिपत्र का क्या है प्रारूप। आगे है कार्यालय ज्ञापन यानी ऑफिस मेमोरेंडम। तो यहाँ पर देखिए PATHRA VYAVAHAR के इस रूप का प्रयोग भारत सरकार के विभिन्न मंत्रालयों के बीच होने वाले PATHRA VYAVAHAR में किया जाता है।
तो जो ये जो है PATHRA VYAVAHAR, इसका प्रयोग जो है भारत सरकार जो है, भारत सरकार के विभिन्न मंत्रालयों के बीच में ये पत्र जो है इसका व्यवहार किया जाता है। तो ये सदा अन्य पुरुषों में लिखा जाता है, यानी यहाँ पर क्या है, किसी का पता यहाँ पर नहीं होता, अन्य पुरुषों पर ही इस पत्र को लिखा जाता है। तो फिर यहाँ पर इसमें संबोधन और अंत में क्या है, स्वनिर्देशन नहीं होता। पत्र की समाप्ति पर उसके दाएं और पत्र प्रेषक के हस्ताक्षर और पद का उल्लेखन होता है तथा बाईं ओर जिस मंत्रालय को पत्र भेजा जाए उसका नाम और पता होता है। इस प्रकार के पत्र का प्रयोग संबंध और अधीनस्थ कार्यालयों के बीच PATHRA VYAVAHAR के लिए नहीं किया जाता। तो देखिए यहाँ पर कार्यालय ज्ञापन जो है वो जो है ये सिर्फ भारत सरकार के विभिन्न मंत्रालयों में ही किया जाता है। यहाँ पर क्या है, ये जो पत्र है अन्य पुरुष जो है अन्य पुरुष में ही लिखा जाता है और इसमें संबोधन और अंत में क्या है, स्वनिर्देशन नहीं होता। पत्र की समाप्ति पर इसके दाईं ओर जो है पत्र जो लिख रहा है हस्ताक्षर होता है और उसका उल्लेखन होता है तथा बाईं ओर जो है यानी बाईं ओर जिस मंत्रालय को पत्र भेजा जाता है उसका नाम और पता होता है। इस प्रकार के पत्र का प्रयोग जो है संबंध और अधीनस्थ कार्यालयों के बीच जो PATHRA VYAVAHAR जो है PATHRA VYAVAHAR के लिए नहीं किया जाता। यहाँ पर जो अधीनस्थ कार्यालय जो होते हैं उसके बीच इस पत्र का व्यवहार नहीं होता। तो इसका प्रारूप इस प्रकार है। देखिए पहले पत्र संख्या, फिर जो गृह मंत्रालय ही है जो कि यहाँ से लिखा जा रहा है तो पत्र तो गृह मंत्रालय उदाहरण के तौर पर यहाँ पर डाल रखा है। फिर यहाँ पर जो है नई दिल्ली और जो है दिनांक, फिर किस विषय में लिखा जा रहा है उस विषय को यहाँ पर लिखना है। और फिर जो है यहाँ पर बॉडी ऑफ द लेटर में जो विषय क्या है यहाँ पर लिखा गया है वो डिटेल से यहाँ पर लिखेंगे। फिर जो है यहाँ पर जो पत्र भेज रहा उसके हस्ताक्षर, फिर जो है यहाँ नीचे में जो है यहाँ पर जो पत्र प्राप्त करेगा, जो भी पत्र जो प्राप्त करेगा उसका यहाँ पर पता लिखा जाएगा। इस तरह से इसका प्रारूप है।
आगे है ज्ञापन, तो मेमोरेंडम। यहाँ पर देखिए, ज्ञापन वे सरकारी पत्र है जो अपने संबंध अथवा समकक्ष कार्यालयों, शाखाओं, संबंध संस्थाओं आदि को साधारण आदेश भेजने लिखे जाते हैं। एक साधारण संदेश भेजने के लिए ये जो है लिखा जाता है। ये जो है इसकी समीक्षा करने की जो ज्ञापन है वो जो है साधारण जो भी संदेश होते हैं उसको भेजने के लिए किया जाता है। फिर कर्मचारियों द्वारा प्राप्त प्रार्थना पत्रों का उत्तर देने, पत्रों की प्राप्ति स्वीकार करने या अधिकारियों को सरकारी आदेशों के अतिरिक्त अन्य समाचारों से अवगत करने के लिए ज्ञापन का प्रयोग करते हैं। इसका स्वरूप भी कार्यालय ज्ञापन की तरह होता है। तो ये देखिए, कर्मचारी, कर्मचारियों के द्वारा जो भी काम करते हैं उस कर्मचारियों के द्वारा जो प्राप्त प्रार्थना पत्र और उसका उत्तर देने के लिए, पत्रों की प्राप्ति स्वीकार करने के लिए, इस तरह से क्या है जो भी साधारण से संदेश भेजे जाते हैं या कुछ प्रार्थना स्वीकार की जाती है उस वक्त जो है इसको लिखा जाता है। तो इसका प्रारूप जो है इस प्रकार है। पहले देखिए ज्ञापन, पत्र संख्या बहुत ही अनिवार्य है। फिर जो है जहां से भेजा जा रहा है उस मंत्रालय का नाम, फिर जो है यहाँ पर ज्ञापन जो भी क्या है यहाँ पर विषय नहीं आता, ध्यान में रखिए। फिर ज्ञापन यहाँ पर देखिए, यहाँ पर यहाँ जो भी प्रार्थना की जा रही है उसके बारे में लिखा जाता है। फिर जो है यहाँ पर क्या है हस्ताक्षर, जो भी भेज रहा है उसका नाम और हस्ताक्षर, यानी उसके ओहदे का नाम और उसका हस्ताक्षर किया जाता है। फिर जो है यहाँ पर जो पत्र प्राप्त करता है उसका पता यहाँ पर अंत में लिखा जाता है। इस तरह से ज्ञापन का प्रारूप है। आगे है कार्यालय आदेश यानी ऑफिस ऑर्डर। तो यहाँ पर देखिए, कार्यालय की किसी विषय कार्य विधि के परिवर्तन के संबंध में या किसी प्रशासकीय आदेश के पालन के संबंध में या कर्मचारियों की नियुक्ति, पदोन्नति, पद का स्थानीकरण और आदि के संबंध में कार्यालय आदेश जारी किए जाते हैं। यहाँ पर देखिए, कार्यालय की किसी विशेष कार्य विधि के परिवर्तन में जो भी कार्यालय में परिवर्तन किया जाता है उसके बारे में, और साथ ही साथ क्या है यहाँ पर जो प्रशासकीय आदेश का जो पालन किया जाता है उसके संबंध में और कर्मचारियों की नियुक्ति के संबंध में, साथ ही साथ यहाँ पर जो कि पदोन्नति, किसी को यहाँ पर क्या है पदोन्नति, यानी यहाँ पर किसी को जो प्रमोशन मिलता है उसकी स्थायीकरण आदि के संबंध में जो है ये कार्यालय आदेश जो है जारी किया जाता है, जो कार्यालय आदेश जो है जारी किया जाता है। तो इसी के संबंध में क्या है कार्यालय आदेश जो है जारी किया जाता है और सूचनार्थ इसकी प्रतियां तत्संबंधी विभागों, कार्यालयों या व्यक्ति विषय को भेज दी जाती है। तो इसकी सूचना जो है इसको तत्संबंधी विभागों में और कार्यालयों में इस व्यक्ति की क्या है विशेष को, इस व्यक्ति विशेष को भेजी जाती है, यानी इसकी सूचना क्या है भेजी जाती है। यही जो है कार्यालय आदेश यानी ऑफिस ऑर्डर। तो इसका प्रारूप इस प्रकार है। तो यहाँ पर देखिए पहले कार्यालय आदेश, पत्र संख्या बहुत ही अनिवार्य है। फिर जो है जहां से भेजा जा रहा, यहाँ पर सूचना तथा प्रसारण मंत्रालय उदाहरण के तौर पर डाला गया है, नई दिल्ली, और जो है दिनांक, फिर क्या है कार्यालय आदेश, और किसको यहाँ पर कार्यालय आदेश जो भेजा जा रहा है यहाँ पर डिटेल से उस व्यक्ति के बारे में जानकारी यहाँ पर लिखनी चाहिए बॉडी ऑफ द लेटर में। फिर जो है जो पत्र भेज रहा है उसका हस्ताक्षर और उसका जो पद है, यानी उदाहरण के तौर पर उपसचिव यहाँ पर डाला गया है भारत सरकार, वो यहाँ पर उसका हस्ताक्षर अनिवार्य हो जाता है। फिर जो है जिसे पत्र भेजा जा रहा है उसका पता, फिर है इससे संबंधित जो भी प्रतिलिपि होती है, इसके संबंधित जो भी ऑर्डर कॉपी हो वो होती है, यहाँ पर वो संलग्न की जाती है। इस तरह से क्या है कार्यालय आदेश लिखा जाता है। इसका प्रारूप इस प्रकार है। अब देखिए यहाँ पर शासकीय पत्र या अनौपचारिक पत्र यानी औपचारिक ज्ञापन, यहाँ पर ये जो है अनऑफिशियल लेटर है। तो कभी-कभी एक मंत्रालय को दूसरे मंत्रालय से जो है दूसरे मंत्रालय से जो विभाग या अपने संलग्न कार्यालयों से किसी प्रस्ताव पर अनेक विचार या पूर्व आदेश का जो है स्पष्टीकरण मांगने या अन्य सूचना की जानकारी पाने के लिए लिखने पड़ते हैं। कोई भी अन्य सूचना पाने के लिए या कोई भी जानकारी पाने के लिए एक मंत्रालय से दूसरे मंत्रालय को लिखा जाता है। तो तब जो है तत्संबंधी फाइल पर टिप्पणी लिख भेजते हैं। तो उस संबंध में कुछ टिप्पणी लिखते हुए वहां पर भेजी जाती है, या इसके लिए अलग एक कार्यालय ज्ञापन या टिप्पणी बनाकर भेजती है, या तो उसी संबंध में अलग से एक टिप्पणी बनाकर भेजी जाती है। इसी प्रक्रिया को अशासकीय पत्र या निर्देश अथवा अनौपचारिक पत्र ज्ञापन कहते हैं। तो इसी को जो क्या है, जो टिप्पणी अलग से बनाकर भेजते हैं, इसी को क्या है, क्या है प्रक्रिया, इसी प्रक्रिया को आशासकीय, आशासकीय या क्या है आशासकीय पत्र या निर्देश अथवा औपचारिक ज्ञापन कहा जाता है। तो इसमें केवल मंत्रालय का नाम, उसके नीचे विषय और प्रेषक के हस्ताक्षर, उसकी पद संज्ञा और टेलीफोन नंबर लिखी जाती है। तो इस टिप्पणी को सिर्फ क्या है, उस मंत्रालय का नाम लिखा जाता है, उसके नीचे उस विषय के बारे में लिखा जाता है, फिर प्रेषक के हस्ताक्षर जो भेज रहा है उसके हस्ताक्षर और उसके पद, उसका पद की जो संज्ञा उसे लिखी जाती है और उसका जो फोन नंबर है, टेलीफोन नंबर है, लिखा जाता है। उसका प्रारूप इस प्रकार है। अनौपचारिक पत्र ज्ञापन, यहाँ पर खाद्य मंत्रालय उदाहरण के तौर पर डाला गया है। फिर जो है यहाँ पर उस कर्मचारी जो है उसके बारे में संक्षिप्त यानी अलग से टिप्पणी बनाकर लिखी गई है। फिर जो है यहाँ पर जो है कि जो उसके हस्ताक्षर जो भेज रहा है उसके हस्ताक्षर, उसकी पद संज्ञा यहाँ पर दी गई है, साथ में नीचे यहाँ पर टेलीफोन नंबर लिखा गया। फिर गृह मंत्रालय की सेवा में प्रेषित यानी जिसे भेजा जा रहा है उसका पता नीचे लिखा गया है, यानी उसके इसके नीचे पता जो जिसे भेजा जा रहा है उस यहाँ पर उसका पता लिखना अनिवार्य है। इस तरह से जो है औपचारिक ज्ञापन का प्रारूप। तो आज मैंने आपको यानी औपचारिक पत्र जो वाणिज्य पत्र या व्यवसायिक पत्र, वाणिज्य का ही दूसरा नाम क्या है, व्यवसायिक पत्र है, किस तरह से लिखा जाता है, किसको लिखा जाता है, उसके प्रकार क्या है, इसके बारे में जानकारी दी। फिर शासकीय या सरकारी पत्र जो है वो किस तरह से लिखे जाते हैं, इसमें उसके प्रारूप किस तरह से है, लिखने का तरीका क्या है, ये सारी जानकारी आज मैंने आपको दी है। अगली कक्षा में PATHRA VYAVAHAR पर ही और भी जानकारी प्राप्त करेंगे। धन्यवाद।